तो फाइनली आपके काफी सारे कमेंट्स के बाद आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ दिल्ली सल्तनत की स्थापना का पार्ट टू वीडियो जिसके अंदर आज मैं आपको उताने जा रहा हूँ इक्ता प्रथा के बारे में कि आखी लिए इक्ता सिस्टम थीका, ईक्ता सिस्टम का किस तरी के से विकास होता है, आज हम अपनी इस वीडियो में जानने वाले है तो आज की यह जो वीडियो है यह आपके लिए काफी आदी important होने वाली है तो please इस वीडियो को complete देखेगा और वीडियो को जरा सा भी skip ना करें तो बिना time waste करते हुए हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ तो सबसे पहले मैं आपको इसके learning objective के बारे मता जाता हूँ कि आपको इस वीडियो में क्या क्या सीखने को मिलेगा इसका एक overview देना चाहता हूँ ठीक है तो जो इकता system है इसके अंदर सबसे पहले मैं आपको इकता या फिर अकता सब्द का मतलब बताऊंगा ठीक है ये जो word है ये अरभी भासा का word है ठीक है इसके बाद हम जानेंगे इसके आरम के बारे में यानि की इसकी starting के बारे में की जो इकता system है इसकी starting की सरीके से होती है इसकी जो स्टार्टिंग होती है ये इसलामिक धर्म से होती है वहां के जितने भी जो विनर होते हैं जितने भी जो विजाई व्यक्ति होते हैं उन्हें कुछ छेतर दिये जाते हैं जिसे हम इक्ता कहते हैं और उस जो छेतर दिये आते हैं उन्हें नए छेतर दिये आते हैं व उद्देश होता है कुछ नए कुछ अब जीक्टी होते हैं इसी तरीके से हम उसकी starting के बढ़ ईसके उद्देश हपड़ेंगे थीक है इसके बाद हम जानेंगे कि जो इकता सिष्टम है यह भारत में किस तरीके से एंटर करती है तो जो भारत में यह मुहमद-गौरी के परणाली को यूज किया इसके बाद हम बात करेंगे इसके परिणाम के बारे में बात करते हैं तो इसके दो दो रिजल्ट निकलते हैं आपको पता हिए पहला पॉजिटिव इंपेक्ट दूसरा झेगटिव इंपेक्ट स्तुर्अ तो हम जानेंगे इसके दर्वाय के बारे में यह बारित में यह भारत में में अलग-अलग बंसों में बदलता रहता है उसमें परिवतन होते रहते हैं ठीक है तो यह सभी चीजे आज हम अपनी इस वीडियो में जानने वाले हैं यह मैंने आपको इसका पूरा ओवर्विव दे दिया है ठीक है तो अब हम जान लेते हैं कि एक्जाम में किस तरह से कॉ बारे में हमें बताना है ठीक है इसी तरीके से दोधर 21 के पेपर में पूछा गया था दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली के कार प्रणाली का परिक्षन कीजिए 2019 में सीधे सीधे टिपणी लिखने के लिए आया था ठीक है इससे शौट टैप कॉशन भी बन जाते हैं जिसमें सिंपल सा का था इक्ता प्रणाली के बारे में बताओ इसी तरीके से 2019 के सेट वन में पूछा गया था सल्तनत के आर्थिक और स्यानिक शार्षन में इक्ता प्रणाली के महात्व का आलोचनात्मक मुल्यांकन कीजिए ठीक है यानि कि सिंपल सिंपल कॉशन पूछे जा रहे हैं डारेक्ट डारेक्ट उतना कुछ खास नहीं है ठीक है आप से सिंपल कॉशन पूछे जा रहे हैं और आप इजीली इनका आंसर दे सकते हो तो ये बागी के भी आप इसका एक स्क्रीनशोट ले लेना है ठीक है तो अब हम इसके आंसर की तरफ बढ़ते हैं कि एक्जाम में हमें किस तरीके से आंसर लिखना है ठीक है तो सबसे पहले तो हम इसकी मीनिंग के बारे बताएंगे कि जो इक्ता या फिर अक्ता वर्ड है इसका मतलब क्या होता है ठीक है मैं आपको बतायता हूं जो इक्ता वर् जो राजा होता था, जो सुल्तान होता था, वो अकेले पूरे जो देश है, उसको नहीं चला सकता, ठीके, मालो वो इस जगह रहता है, ठीके, लेकिन क्या वो दूरस्त, जितने भी दूर-दूर के छेत्र होंगे, क्या वो वहाँ तक अच्छी तरह शाषन कर पाएगा, नहीं वो जो अपने नजदीक के एरिया है उनी पर अच्छी तरह कंडूल कर सकता है जो दूर के छेतरे हैं वहाँ अच्छी तरह कंडूल नहीं कर सकता ठीके? तभी ये क्या करता है अपने अंडर कुछ लोगों काम पर लगा जाता है ठीके? जिसे हम जो शार्षन है वो तुम चलाओ ठीक ए कुछ इस तरीके से वो लोगों को अपने अंडर काम में लगाता था जिस से वह पूरे जो भारत है उस पर इजिली कंट्रोल कर सकता है जो दूर-दूर के छेतने वहाँ बी इजिली कंट्रोल कर सकता है ठीक है एंट हर जगा से वह अब टेक्स वसूल सकता था उसका वो विस्तार कर सकता है ठीक है वह अपने अंडर इस तरीकalds इस Its तो इस तरह से कुछ इक्ता सिस्टम चलती थी ठीक है तो जैसे कि मैंने आपको उता है जो इक्ता या फिर अक्ता वड़े ये अर्भी भासा से लिया गया है ठीक है अब स्टार्टिंग में क्या होता था जितने भी जो सैनिक कमांडर होते थे या फिर जो अविजात वर्क के लोग होते थे उन्हें प्रशाषन चलाने के लिए ठीक है यहां वहां का जो शाषन चलाने के लिए एंड राजस्व वसूलने के लिए जोहां से रेवेन्यू जो टैक्स होता है वो लेने के लिए उन्हें नए छेतर दी जाते थे अब यह जो नए छेतर थे इन्हें हम क्य पिनर होते थे विजय जो प्राप्त व्यक्ति होते थे उसे एक्ता दिया जाते था एक्ता का मतलब छेत्र दिया जाते थे एरिया दिये जाते थे कि यह एरिया तुम्हारा है अब तुम इसमें अपना प्रशाशन करो एंडवांस अपना रेवेन्यू टेक्स वसूलो ठीक है अब हम बात कर लेते हैं इसके परपस के बारे में, क्या के इसके क्या क्या उद्यशन थे, क्यूं लागू किया गया, तो जैसे कि मैंने आपको आताया, कि पहला रिजन तो यहीं है, कि जो सुल्तान है, वो अकेले सभी छेत्रों पर कंट्रोल नहीं कर सकता, ठीक है, तो अब जो इक्ता सिस्टम है, इससे वो अब हर जाग कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि इसने अपने अंडर लोगों को काम पर लगा दिया है, ठीक है, अब जितने भी दूर-दूर के छेत्र हैं, भारत में कहीं पर भी जो दूर के छेत्र हैं, वहाँ पर वो इसली कंट्रोल कर सकता है, इसके अलावा, वो बिना केंद पर भार डाले, यानि कि अब सुल्तान पर जादा लोड भी नहीं रहेगा, ठीक है, कारे भार में उसके कम आ रहोंगे, ठीक है, तो अब सैनिक शार्षान इस तरीके से हो सकता है, जिससे की सांती आती है, ठीक है, तो ये थे इसके कुछ परपस, अब हम बात कर लेते हैं, जो भारत में इक्ता प्रणाली है, उसका परीचिया, यानि कि भारत में इक्ता प्रणाली किस तरह से एंट प्राप्त कर लिए तब विजे के पश्चात उन्हें जितने भी नए छेत्र मिले तीक है उन्होंने अपने सैनिक ट्कुड को भाट दिया कुछ नए ने साहँ ने राज्जे कुछ नए छेत्र टिके जिसे की जो एक्ताप्रणालि का आरंब हुआ यह जो धारक थे ठीक है इन्हें हम वली या फिर मुक्ति भी कहते थे ठीक है इनके नाम थे वली या मुक्ति जो जिने भी जो नए शेदर दिये जाते थे तो अब हम बात करते हैं एक्ता प्रणाली के विकास के बारे में जैसे कि हमने अभी तक पड़ा कि जो भारत में एक्ता सिस्टम को मुहम्मद बिन गोरी के द्वारा लाया जाता है ठीक है अब इसके बाद जो एक्ता सिस्टम है उसका विकास किस तरीके से होता है तो इसके ज को लागो किया लेकिन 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 जो इलततु में से उन्होंने इसे एक संस्था के रूप में लागो किया जो इलततु में से उन्होंने इकता सिस्टम को एक institution मना दिया एक संस्था के रूप में लागू कर दिया तो संस्था के रूप में लागू करने का जो श्रह है वो इलततुमिस को जाता है लेकिन जो इक्ता सिस्टम को भारत में मुहम्मद गौरी ने लाया था यानि कि आप यह कह सकते हो कि जो इक्ता सिस्टम को भारत में launch किस ने किया मुहम्मद बिर गोरी ने किया लेकिन इसे एक संस्ता के रूप में इलततुमिस ने लागू किया ठीक है अब इसके बाद हम क्या देखते हैं जो इलततुमिस है वो यहाँ पर एक बहुत बड़ा मेजर डिसीजन लेते हैं वो क्या करते हैं जो सामराज है उन्हें एक चोटे बड़े वागों में बाट देते हैं, यह जितने भी जो नए छेतर थी, इन्हें अपने सर्दारों के बीच बाट देते हैं, एक्तिदार क्यालाते हैं ठीक है, जो क्यों आप रोधन करेंगे यह से रेवन्यू टेक्स को वसू लेंगे, अब इसके और हम क्या देखते हैं ? जो इल्टतु में से उनके शाषन के दोवान इननोंने जो एक्ता है उसे दो भागों में बाट दिया पहली छोटी एक्ता अन्द दूसरी बड़ी एक्ता ठिक है ? अब छोटी एक्ता के अंदर क्या क्या कारे होते हैं इनके जो मुख्य क्यारता वो क्या था राजस वो प्राप्त करना याने की रेवेन्यू टेक्स को वसूलना दूसरा कानून व्यस्ता को लागू करना और इसके अलावा आफशक्ता आने पर वहाँ पर सैनिक सुईधा इनका जो कार्य था यह भी छोटी एक्ता की तरह सेम था राजस वो कर वसूलना ठीके रेवेन्यू टेक्स वसूलना कानून व्यस्ता को लागू करना और इसके अलावा जितने भी जो समाज कल्यांड के कार्य होते हैं वो सब करते थे जैसे सरक का निर्माड करवाना नियाय ठीके किसी संबंदित समस्याओं को निप्टारा करवाना एक्सेक्टरा कारे करते थे ठीके अब इसके अंदर जो भी कारे करने वाले जो व्यक्ति होते थे उन्हें मुक्ती वली या अमीर आधी नामों से जाना जाता था ठीके तो अब हम देखते हैं बलबन के अधीन एक्ताप्रनाली कैसी रही तो एक करके हम सभी के बारे में डिसकस करेंगे अब जो बलबन ने एक अधीकारी ख्वाजा को एक्ताप्रनाली के लिए न्यूट किया अब वो क्या करते हैं काफिया था कठोर और तानासाई वरस्ता लाता है अब इसके वाद हम देखते हैं। अलावदीन खिलजी के अधिन एकता प्रणालि के बारे में है। autorize the जितने भी एक्तिदार थे उनका उन्मूलन कर दिया जितने भी छोटे एक्तिदार थे उन्हें हटा दिया ठीक है अलाव दिन जो खिल जिये उन्होंने सैनिक भुक्तान का तरीका ही बदल दिया उन्होंने क्या किया जितनी भी भूमी थी उसे खिल जी भूमी में बदल दिया अब ये खाल सा भूमी के क्या मतलब है खाल सा भूमी से हमारा ये अभी प्रा है कि जितनी भी जो भूमी है वो केंदर के अदिन हो जाएंगे यानि कि अब जो पावर होगी वो सेंटर के हाथ में होगी ठीक है बटी नहीं होगी पावर अब सेंटर के हाथ में जो पावर है वो चली जाएगी तो उन्होंने यहाँ पर एक बहुत बड़ा बदलाव लाया आप यह कह सकते हो ठीके अब इसके आद हम बात कर लेते हैं तुगलक वंस के दिन इक्तापनाली कैसी रही ठीके तो गयासुदीन तुगलक एक्तेदारों के पती काफियादा उधार थी ठीके लेकिन इसके बाद क्या होता है जो इस्थिती में परिवर्तन आता है अब गयासुदीन के बाद को आता है हमारे मुहमद बिन तुगलक आते हैं अब जो जब मुहमद बिन तुगलक का समय आता है लोधी काल के time जो हमारी एक्ता परनाली होती है ठीक है तो यहाँ पर जो लोधी काल के जो शाशक होते हैं वो एक बहुत बड़ा यहाँ पर कदम उठाते हैं वो क्या करते हैं इसका जो विखंडन कर देते हैं यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है जो लोधी काल में एक्त सारे इक्तिदार को न्युक्त कर देते हैं ठीक है तो ये भी जो लोधी काल के टाइम एक बहुत बड़ा बदलाव रहा अब अगर हम बात करें इसके रिजल्ट के बारे में इसके परिणाम के बारे में जैसा कि मैंने आपको उताया था हर सिक्के के दो पहलू होते हैं पहला नाकरात्मक दूसरा सकरात्मक तो अब अगर हम इसके नाकरात्मक परिणामों के बारे में बात करें तो ये जो विवस्ता है इसने इक्तिदारों को काफी यादा अधिकार दे दिए ठीक है यानि कि जैसा कि आपको पता होगा जो सुल्तान है वो जो इक्तिदार को न्युक ठीकई जिससे क्या हुआ ठाम- जो-जो-खुंड-ॎकव-थिक Mir need for Pages ऊणED-ॉदास लगओ-ॉद में लृष्भत-खोब उनकिंग समझेंने लग गये पर कोए और TMP जब जब सुल्टान यानिकि केंद्र कमजोरह में जब जब-घब जब हमारे सुल्तान हैं जोर हो गए है, तो इक्तेदार स्वयम को सोतंतर भौशित कर देते हैं, यानि कि वो कहते हैं कि मैं उसके अंडर काम नहीं करता… मैं खुद एक राजा हूँ, ठीक है, इस तरीके से… तो इस तरीके से इसके नाकरात्मक प्रभाव कुछ परयें। अब अगर हम इसके साकारात्मक प्रभाउग के बारे में बात करें, तो एक्ता प्नाली सांति इवस्था लाती है। ठीक है? क्याकि इसमें जो पावर इसका डिस्ट्रिबिूशन होता है, ठीक हैं? अब वहां से जो राजायव, इसली हर जग़से जो टैक्स है, यहीं सभी इसके आप फाइदे में देखोगे अब जब वहां से वह टेक्स वसूलते हैं तो इससे क्या होता है राजासुकर में वृद्धी होती है धनकी वृद्धी होती है अब इसके अलावा बिना खर्चे के एक नई बड़ी सिना तयार हुआती है वह हर जगा जो इतने चैना इसके अलावा वह दूर दूर चेतरों पर बीजिली कंटरोल कर सकता था जो सुल्टान था वह दूर के छेतरों भी इजली कंट्रोल कर सकते था इसके अलावा शहरी करन को बढ़ावा मिला ठीक है तो यह थे इसके कुछ पॉजिटिव इंपक्ट ठीक है अब अगर हम कंक्लूजन की बाद करें तो दिल्ली सुल्तानों के अदिन इक्ता प्रनाली का विशलेशन करने से हम यह निसकर्स निकाल सकते हैं कि दिल्ली सुल्तात में जो इक्ता प्रनाली है उसका कोई इस्थाई अस्तित्व नहीं रहता जितने भी जो अलग अलग शाशक होते हैं उन सभी के टाइम जो इक्ता प्रनाली है उसके प्रारूप में चेंजिस होते रहते हैं ठीक है इसमें अनेक सुल्तानों के अंतरगत जो इक्ता प्रनाली है उसका जो स्वरूप है उसमें परिवर्तन या फिर बदला हुआ जैसे तो इस तरीके से अलग अलग शासों के बीच जो इक्ट पना लिए उसमें चेंजिस आते रहें अब तो अगर मैं आपको शंसेप में बता हूँ तो आप यह कह सकते हो कि मुहम्मद गौरी ने इससे लागो किया एक्तापनाली को लागो किया और इलततुमिस के द्वारा इससे एक संसा के रूप में लागो किया गया और इसके बाद हमें जो एक्तापनाली है उसका भालत में वि वीडियो यूसफुल लगियो तो प्लीजिसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरू करना, थैंक यू सो मच पर वाचिं इस वीडियो